नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्वों आपको बता दें कि एक मार्च के शुबह नो बज़े से जया दोस्वों यह शमय से आपके जोनकाल में महावली हनुमान जी के सिबास से बड़े चमतकार होने वाले हैं जा दोस्वों दरशल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह शमय मंगलवार का दिन होगा यानि महावली हनुमान जी का दिन होगा और यह शमय अंत्राल में इनके अश्रबास से गरों की कुछ यसी इस्तिती बनेगी गरों में कुछ यसी दुरलबश्यों होंगे जिनके का आखनर बहुती धन्यों के दिनल्मान होंगे बहुती आपके रुकेकार उमें गत्याने वाली है बॉपशार लाब में बहुत अच्छे शुधार होन्य आपको बता दें कि यह महावली बजरें बली के श्रबाज शे आपका जीवन बहुती शुक्मय रहने वाली है क्योंको दोस्तों आपको बिता दें कि कारी चुत्र में भी यह में आपको बड़ी धनलाब होंगे रुके हुए कारियों में गत्याएंगी और पिछले जो भी कारियों में आपने शमय वहतित किय रहने वाले हैं जाँ दोस्तों दोस्तों यह में आप वीडियो को बिल्कुल भी मिश्णा करें और शुरूर से लेकर अंतराग जरूर देखें क्योंकि दोस्तों इनमें आप शबी महत पुंजार कारे को जानेंगे कि यह अंतराल में आपको किने चित्रों को लेकर शाह बार होंगे तो दोस्तों अंतर तक देखेंगा उश्य पहले दोस्तों जोपी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जाए हनुमान लिखेंगा गुरू जी का और महाबली हनुमान जी का शेधा सिर्भात पराप करेंगा तो दोस्तों जरूर ल करती आपका श्रकारत्मक दिश्टी कौन बना रहेगा आपका रहन शाहन तथा बोल जाल का तरीका जो है शवी लोगों का ध्यान आपके तरफ आकरशित करेंगा घर में भी कोई शुब मंगली कारे शंपन होने जैसी योजनाय बनेंगी विद्यारत्यों को अपने किसी प् करें नकात्मक प्रविडिती के लोगों से दूरी बना कर रहें दोस्तों उनके विश्टी आपके मन शुमान पर आचा सकती है तो इन बातों पर आपको यह में गौर करना चाहिए और इसकी प्राण दोसने यह में आपको बदा दें पेसे से समय वाइवार पर पूरी तरश अपने मार्क पर अकेले चलने के लिए ही मन को त्यार रखें इसको प्राण दोसे यह में आपके लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि दिन चरिया में कुछ और परताशित बदलाव भी महसूस करेंगे आप हर प्रस्तित का मुकाबला हिम्मत वह फिर शहां से करेंगे खास दोर पर मैलाओं के लिए जो समय हैं बहुत शुकुर मराश आप दोगा नहीं उजनाय बनेंगी और परिस्तियां लाब दाए रहेंगी इसको प्राण यह में किसी नईदिकी श्रमदों से बिबात की स्थिती भी उत्पन हो शकती है इसलिए संयम रखें अपन प्राण दोसे यह में फिलाल आप वक्त के वल प्रस्तिती और खुद का वलुकन करने में ही बरवाद करें जिन बातों में बदलाव लाने की आवसरता है उन बातों पर काम करना यह में अथ्यन्द आवश्व होगा आपको बदा दें कि अपने वक्त को बरवाद ना करते और अध्यन्द शमंदी कारियों में भी बहत्र समय वर्थित होगा कोई सुपसवजना भी मिलेगी शमाजिक तथा राई नितिक कार में अपना वर्चस्व बढ़ाने से समय आपका उत्तंग होगा इसको प्राण दोसे यह में संतान की पढ़ाई से समधित कुछ चिंता रह अजनेवी लोगों पर भरुशा ना करें ध्यान रखें कि आलस्वा फिर बहुत अधिक सोच जार करने से ही शमय वर्थ हो सकता है तो दोस्तों इनसे बचें इससे आपके कार्चमता भी प्रवाईत होगी इसको प्राण दोसे यह में नई लोगों के साथ जान पहचान बढ आपको शिखना होगा इसको प्राण दोस्तों में आपके लिए जोसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि बहुत अधिक वैस्ता के बावजूद भी आप अपने परवार होगा फिर शमद्यों के लिए शमय निकालेंगे तदा खुश्णमा शावे होतीद होगा आपकी का लिए विपरित प्रस्तियों बना शकती है इसलिए दोस्तों यह में किसी पर अधिक विश्वास ना करें रहें और दोस्तों यह में घर के किसी सदस्के स्वास को लेकर चिंता भी रह शकती है इसको ब्रांत दोस्तों यह में आपके लिए जह होगी दोस्तों आपको वदा कि आपका अधित्तर वक्त परिवार की लोग और व्यक्तिकत रिलेस्टन्सिप को ठीक करने में ही वहतित हो शकता है आपको वज़ादें जिनकी वज़र्शी आपको मंसिक शमधान तो प्राप्त होगा लेकिन किन रिष्टों पर आपको कितना निर्भर रहना है दोस्तों और कितना ध्यान देना है इस बात को यश में समयने की भी आउशकता होगी इसको प्राप्तों से यश मेंगर आपके केरियर को लेकर बात के नर्थात आपके वज़ाय की तो दोस्तों यश में वज़ाय के दिदियों घर पर ही रहकर सुजरूर्व से किन रिष्ट करते और शंपरकों के माध्यम से सब ववस्ता हो जाएंगी आपको बदा दें सेर्स आदी में निविश करने का उत्तम होगा प्रंतु उसके बारे में उचित जानकारी अवसे लेले इसको प्राप दोस्तों यश में आपके केरिश के लिए आपको बदा दें कि दूस्तों को यश में बहतर होंगी ही प्रंतु आपका जो घर का महौल में उनमें भी शुदह रहेंगी इसको प्राप दोस्तों यश में आर्थिक मामलों में कुछ मनन वा प्र चिंतन करने की जरूत होंगी वायुषाय में कर पर नाली समधित नित्यों पर विचार विमर्स जरूर कर अगर कोई विभाग जात चल रही है तो दोस्तों उसका प्रिणाम आपके पक्ष में ही होगा इसलिए इसमें तनाव अपने उपर हवी नहोंने दें इसको प्राप दोस्तों यहाश में आपके के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि कार चुत्र में आपका प्रभाव का वह पिर दब्दवा बना रहेगा नई ओर्डर भी आपको मिलेंगे अपनी उच्टनाव को गुपत रखे इस बात पर आपको यह में घौर करना चाहिए तथा अपने काम की क्वैलिटी को भी और दिक बहतर बनाने की प्रयाश करना चाहिए किसी वरिश्वक् इसमय प्रगरता आने वाली है तो अब यवाक के योग भी बन रहे हैं इसको प्राण दूसरे के लिए बात वह पिर श्ला को अमयत देंगे प्रम्तु वर्थ के प्रेम्प शमंदों में अपना श्मेश में नश्ट ना करें यह आपके लिए उच्छत होंगे इसको प्राण शमंद के लिए आपको बदा दें कि दोस्तों दामपधी जीवन में ने देखियां बढ़ेंगी छोटी मोटी नकात्म बातों को नजरनदाज करें प्रेम्प शमंदों की भावना जो हैं परधान बने रहेंगे इसको प्राण दोसरे यह में आपके लवलाइप के लिए आदि दोस्तों यह में आपके हेल्थ लीजिस अमगे सिर्धा दौब अपिर मायर्गरेंट की शमस्या परिशान करेंगी बढ़ याउचित बचाव रखें इसको परहां दोसे यह में आपके स्वास कली संब्योंगे दोस्तों आपको बता दें 36 संसरी समय कुछ परिशान हो होगी कुछ शमय अध्यान और मेट्रेशन पर अवश्वाइतित करें यह आपको शकात्म परिणाम देंगे तो दोस्तों जरूर नियुपर ध्यान दें आपके स्वास के लिए बहतर शाविद होंगे और इसके साथ दोस्तों यह शमय अगर आप शाहतनी को रखेंगे तो स्व आपका उत्तम रहेगा हलकी भुलकी मोश्मी परिशानियां आपको हो सकती है जराशी सावधानी आपको स्वास रखेगी दोस्तों जरूर नियुपर ध्यान दें